कोई भी कारण हो गाय भैंस का दूध बढ़ेगा ही बढ़ेगा। यदि आप इस तरह की यदि दवा अपनी गाय भैंस को पिला देंगे तो। बहुत इस तरह कमेंट्स आते हैं कि सर हमारी गाय भैंस का दूध नहीं बढ़ पा रहा है, तो इसके लिए हम एक्यूट स्टेज में हम अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ाना चाहते हैं, तो हम क्या दें जिससे कि गाय भैंस का दूध बढ़ जाए। कौन सी स्थिति है? देखो इस तरह के जो पशुपालक हैं, जैसे ताज़ा ब्याई गाय भैंस हैं, उनमें दूध की मात्रा नहीं बढ़ पाती। एक स्टेज ऐसे हो जाती है कि जैसे दो से चार महीने हो गए दूध देते हुए, लेकिन गाय भैंस का दूध अचानक कम हो जाता है, उनका दूध नहीं बढ़ पाता। दोनों तरह की स्थिति में आपको क्या देना चाहिए और किस तरह की स्थिति यदि पशु में बने, जैसे दूध अचानक कम हो गया, दूध दे रहा था पशु, अचानक दूध की मात्रा कम हो गई, या जैसे ब्याने के बाद में पशु में दूध बिल्कुल दे ही नहीं रहा है, तो उस तरह की स्थिति में भी यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। वीडियो ज़रूर लंबी होगी, लेकिन स्किप करके में देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि स्टेप बाय स्टेप यदि आप करेंगे तभी आप अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ा पाएंगे। ऐसा नहीं कि मैं दो दवा बता दूं डायरेक्ट आप उसे अपनी गाय भैंस को दे दें और आप दूध बढ़ा बढ़ा लें। उससे पहले आपको कई इस तरह के स्टेप हैं वो फॉलो करने होंगे, तभी आप अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ा सकते हैं। यदि आपकी गाय भैंस का ताज़ा ब्याई हुई है, अभी डिलीवरी हुई है, उसके बाद में आपको लग रहा है कि दो से चार दिन हो गए लेकिन दूध उतर नहीं रहा है, या जितना दूध देना चाहिए गाय दे नहीं रही है, या पाँच से दस दिन हो गए, पंद्रह दिन हो गए लेकिन दूध नहीं बढ़ पा रहा है, तो सबसे पहले तो एक तो आपको ये करना है, जैसे यदि गाय भैंस की डिलीवरी हो जाती है तो उसके यूट्रस की यानी बच्चेदानी की सफाई की जो दवा आती है, यूटेराइन क्लीनर आते हैं, उनका आपको ज़रूर प्रयोग करवाना है। वह तो आपको देना ही देना है यदि आप अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ाना चाहते हैं। तो यदि वह नहीं दे पाएंगे, उसकी वजह से कई बार इस तरह की दिक्कत आती है कि गाय भैंस का दूध नहीं बढ़ पाता है, जो कि हमने कई बार फील्ड में देखा भी है। यानी यूटेराइन क्लीनर आप अपनी गाय भैंस को ज़रूर देना है, सौ एम एल सुबह सौ एम एल शाम। देखो इसकी वजह से भी कई गाय भैंस हैं उनमें दूध की मात्रा नहीं बढ़ पाती है इसकी वजह से, तो इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और जैसे यदि आपकी गाय भैंस बीस से इक्कीस दिन की हो जाती है डिलीवरी के बाद, तो उसकी पेट के कीड़े मारने की दवा आपको ज़रूर देनी है। ये दो बातें आपको बहुत ज़्यादा ज़रूर ध्यान रखनी है यदि आप अपनी गाय भैंस का दूध बढ़ाना चाहते हैं तो। और साथ में जैसे यदि ताज़ा ब्याई गाय भैंस है तो उसे आप गुड़ व अजवाइन का भी प्रयोग साथ में ज़रूर करवाना है। जो भी यदि आप दाना मिश्रण दे रहे हैं वो धीरे धीरे आप अपने पशुओं की जो बढ़ाना है, ऐसा नहीं है कि एक साथ आपको उसकी धीरे धीरे डाइट बढ़ानी है, जिससे क्या होता है कि पंद्रह बीस दिन बाद में पशु में दूध की मात्रा बढ़ जाती है, यानी उसका लेवल आ जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि यदि आप उसे सब कुछ दे चुके होते हैं, गुड़ व अजवाइन और जो आप अपने पशुओं को जो दाना मिश्रण है, डाइट है, अच्छी दे देते हैं, लेकिन फिर भी गाय भैंस का दूध नहीं बढ़ पाता है। तो इसके लिए आपको क्या होना करना होगा, चाहे आपकी किसी भी स्टेज में हो, कोई भी स्टेज में यदि पशु चला गया हो, उस स्थिति में कई बार क्या हो जाता है कि पशु की जो एनर्जी है वह डाउन हो जाती है, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल है वह कम हो जाता है, उसकी वजह से कई बार पशु में दूध की मात्रा नहीं बढ़ पाती है। चाहे आप कैल्शियम दे दो, मिनरल्स दे दो, नहीं बढ़ पाएगा जब तक उसका लेवल आप सही नहीं करेंगे ब्लड में। तो इसके लिए जो आती है मैनकाइंड की Enerdyna Advance, जो मैनकाइंड की Enerdyna Advance आती है वह आप अपने पशु को ज़रूर दें। यदि किसी भी स्थिति में, चाहे ताज़ा भी गाय भैंस हो, उसमें दूध की मात्रा कम हो गई है तो भी आप Enerdyna Advance का प्रयोग कर सकते हैं, या चाहे आपकी प्रेग्नेंट गाय भैंस हो, या पाँच से छः महीने हो, या चार से पाँच महीने हो, उसके बीच में भी यदि दूध की मात्रा डाउन हो जाती है तो उस स्थिति में आप इस Enerdyna Advance का उपयोग पशुओं में ज़रूर करवाना है यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। अब इसकी डोज क्या है? डोज आपको 200 ml पर डे के हिसाब से लगातार 10 दिन, कंटिन्यूटी 10 दिन देना है, यानी 200 ml आपको एक साथ लगातार 10 दिन देंगे तभी आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप 200 ml लगातार चार से पाँच दिन दी, थोड़ी बहुत दूध की मात्रा बढ़ गई, आपने छोड़ दिया। यदि आप प्रॉपर अपनी गाय भैंस को दूध की मात्रा पर लेना चाहते हैं, अच्छी रखना चाहते हैं, तो आप 10 दिन तक दे सकते हैं। और भी यदि आप बेटर लेना चाहते हैं लंबे समय तक तो 15 दिन भी आप कंटिन्यूटी रख सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा दूध बढ़ाने के प्रॉब्लम, क्योंकि ये पशु की एनर्जी है उसको बूस्ट करेगी। साथ में ब्लड के अंदर किसी भी तरह का कोई लेवल कम हो गया है ग्लूकोज का, एनर्जी का, तो उसको लेवल पर लाएगी और पशु पहले की तरह आपका पशु दूध देना स्टार्ट कर देगा। बहुत इस तरह के जो हमने डेयरी फार्म हैं या जो पशुपालक हैं उनमें पशु में इस तरह की दिक्कतें का समाधान किया है, तो ये आपको एनर्जी देना ही होगा। या इनके साथ यदि आपको ये नहीं मिल रही है तो अदर जो बहुत इस तरह की कंपनियां हैं जिनको लिक्विड एनर्जी जो बूस्ट आते हैं उनका आप प्रयोग कर सकते हैं, उनका भी बेटर है, लेकिन इसका भी अच्छा रिजल्ट है। अब क्या होता है कि यदि आप अपने पशुओं में जो ज़्यादा दूध देने वाली जो गाय भैंस होती हैं उनमें क्या होता है कि दूध की मात्रा अचानक डाउन हो जाती है या दूध उनका बिल्कुल नहीं बढ़ पा रहा है, दूध लेवल ही नहीं ले रही है, तो उस स्थिति में आपको उनके साथ कैल्शियम जेल यानी कैल्शियम जेल का प्रयोग ज़रूर करना है। जिस तरह से ये आती है मैनकाइंड की है कैल्शियम जेल या अदर कंपनी की हो, लेकिन जो 300 ग्राम की जो जेल आती है ये जेल है, अच्छी जेल है, अच्छा रिजल्ट देती है। तो ये कैल्शियम की जेल आपको 300 ग्राम यानी 300 ग्राम पर डे के हिसाब से ओरली एक साथ पशुओं को दे देनी है, ये लगातार चार दिन।
कहने का मतलब है कि ये कैल्शियम जेल भी उस पशु को चार दिन देनी है। यदि आप एनर्जी बूस्ट दे रहे हैं वो तो अच्छी बात है, लेकिन साथ में यदि आप कैल्शियम जेल भी प्रयोग कर रहे हैं, जिन पशुओं में दूध बिल्कुल नहीं दे रही है, दूध की मात्रा बहुत डाउन हो चुकी है, दूध कम दे रही हैं, तो आप साथ में यदि कैल्शियम जेल भी देंगे तो मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ कि आप अपनी गाय भैंस की दूध की मात्रा आसानी से डबल कर सकते हैं। जिन पशुओं में दूध अचानक जिस तरह से 20 लीटर से अचानक 10 लीटर पर आ चुका है तो आप उसे 10 से वापस 20 पर भी कर सकते हैं, जो हमने कई गाय हैं उन पर करके देखा भी है। लेकिन आपको ये चार जेल से ज़्यादा आपको प्रयोग नहीं करनी है, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। जो मैंने एडवांस बताई वह लगातार आप 10 से 15 दिन ज़रूर दे सकते हैं, बैटरी जेल लेना है। और यदि साथ में जो अपने पशुओं को जो डाइट दे रहे हैं वह डाइट उस पशु की कंटिन्यूटी देते ही रहना है, तभी आप अपने पशुओं में दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं। और ये जो मैंने आपको बताया है, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट है, गाभिन है, उस स्थिति में यदि दूध की मात्रा अचानक हो कम हो गई है तो भी आप प्रयोग कर सकते हैं, उनके लिए भी सेफ रहता है। लेकिन एक बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि पशु में बहुत ही ज़्यादा यदि स्ट्रेस में ज़्यादा दिक्कत हो गई है, हीट स्ट्रेस या हीट स्ट्रोक में दिक के केस में आ गया है, तो उस स्थिति में आपको इस कैल्शियम जेल का प्रयोग नहीं करना है। यदि पशु सही है, टेम्परेचर नॉर्मल है, खाना पीना कर रहा है, दूध नहीं बढ़ रहा है, तो ये आप इस कैल्शियम जेल का प्रयोग उन पशु में Enerdyna Advance के साथ कराएं, बैटरी जेल लेना है तो। आपको ये दो दवा दवा बताई जो मैंने, एक Enerdyna Advance है, कैल्शियम जेल। पशु में दूध की मात्रा आप आसानी से डबल कर सकते हैं, दे सकते हैं यदि आपको एक्यूट स्टेज में दूध की मात्रा बढ़ानी है। और वैसे भी मेरे चैनल पर बहुत इस तरह के जो घरेलू नुस्खे, आयुर्वेदिक नुस्खे भी अपनाए बताए गए हैं, बहुत इस तरह के पाउडर भी बताए गए हैं, उनसे भी आप अपने दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं पशुओं की, या कुछ इस तरह के इंजेक्शन भी बताए गए हैं। कहने का मतलब है कि इस चैनल पर सब कुछ आपको बताया गया है कि किस तरह की स्थिति पशु में हो जाती है तो कैसे आप अपने पशु में दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी असिस्टेंट है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की नॉलेज वीडियो आपको चैनल पर ऐसे ही मिलते रहेंगे। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।